गुड मॉनिंग, इस्टुडेंट्स ओफ क्लास फोर्थ, आज हम यूनिट वन फूड एंड डाइजेशन का चैप्टर वन फूड स्टार्ट करेंगे चैप्टर जो फूड हमारे लिए है, फूड क्या होता है बच्चों, फूड मिस होता है खाना जिसमें राइस, चापाती, दाल, वेजीटेवल, फूड, सैलेड, सैन्विचेज, बर्गर, पास्ता, इस्क्रीम, पीजा, मिल्क, ब्रेड, एक्स, ये सब क्या है ये वेराइटी ओफ फूड हैं जो हम खाते हैं तो why does our body require food, हमारी body को food की क्यों जरूरत होती है तो ये आज हम जानेंगे Why do we eat food, हम food क्यों खाते हैं तो सबसे पहली बात है, all living beings eat food, सभी living beings, जितने भी जीने वाले, इंसान हो या कोई animal हो सभी को food की जरूरत होती है Foods are the following purpose, कुछ उदेश की पूर्ती करता है, जो हमारा food होता है Number one, it provides us the energy required for carrying out all the activities जितनी भी activities हम करते हैं, जैसे आप खेलते हैं, तो खेलने के लिए आपको energy चाहिए भागने के लिए, रेस लगाने के लिए आपको energy चाहिए तो वो किस से कौन प्रोवाइड करता है आपको food आप खाना healthy food खाएंगे, तो आपको ज़्यादा energy मिलेगी, तो आप अच्छे से work कर सकते हैं दूसरा है, it helps us to grow आपने देखा हुआ, आप पहले छोटे होंगे, आप आपकी growth length पढ़ गई होगी तो growth करने में आमारी बहुत help करता है, food अगर हम अच्छा food खाएंगे, तो आमारी growth अच्छी होगी तीसरा है, it protect us from disease, यहाँ में बीमारियों से बचाता है, diseases से बचाता है and help in keeping the body healthy और आमारी body को healthy बनाए रखता है चौथा point है, it also help in repair, यह हमारी body में repair करने का काम भी करता है माल लीजिये, जैसे कि हमारे कहीं जोट लग गई, तो क्या है, वहाँ पर थोड़े दिन बाद वो ठीक हो जाएगी तो वो कैसे ठीक होगी, तो food क्या है, food से को, tissue को, worn out tissue काटा रहा था और उसके बाद उनने repair कर रहा था, ठीक कर रहा था तो हमारी body में चार काम करता है, food, single food, उस food से हम क्या कर सकते हैं, energy obtain कर सकते हैं, हमें energy देगा various life activities को पूरा करने के लिए, growth में help करता है, disease से हमें protect करेगा और साथ में हमारी body को healthy रखेगा, और हमारी body में अगर कहीं चोट लगती है, तो worn out tissue को repair भी कर देता है